तो हेलो दस्तार नमस्कार मेरा नमस्ट जुपतबंडी और आप तो लोग का बहुत बहुत पागत है आपके अपने यूटूब के नल पे सो फ्रेंड मैं हूँ इसे मैं सलेंपूर के ब्रीज पे और मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ सलेंपूर का मार्केट और रेलेवे स्टेशन का नाजारा और आसपास का नाजारा तो इस वीडियो को पुरा इन तक देखते रहेगा आई आपको दिखाते हैं हर एक चीज और आप लोग को जनकारी देते हैं यहाँ पे जाम के उज़र से इस ब्रीज को बनाया गया है और आ आप लोग को मार्केट का पुरा सिल दिखाते हैं कि यहां से रास्ता है दो रास्ता है एक विदार है और इस राइड है जो दोस्तों मैं हूं इस समय सरलेंपूर के ओबर बिल्च के उपर और दोस्तों सरलेंपूर के यहां से उतर टाए वहें से आप लोग को मिल जागा बसो लोकी द मिवहीया केच लिए और गोरकबूर केलिए तो अभी आप देख सकते हैं आप यह बस जाएगा साइद और गोराकुरी जाएगा और आप को झिलते हैं और आप दिखाते हैं और बेज के उपर का नजारा कि आए तो दोस्तों देख सकते हैं या समय मैं सलेंपूर के बीज्द के उपर अब अब यहां मंदिर आप तो मैं हूं इससे में बिडिच के उपर शल्यमपुर का ये बिडिच देख सकते हैं और यहां street के मन्दिर है वह तुमाने यह और विडिश प्रसिद मन्दिर आप आइधे आपको दिखाते हैं बिसका नजाए तो दोस्तों मैं हूँ इसमें बीचो बीच बीच उपर हूँ और देख सकते हैं पुरा तस्वीर है यहां से आपको रेल्वे लाइन लेना जारा जाएगा मैं आप लोग को थोड़ा बहुती स्ट्रेशन का भी ना जारा दिखाऊंगा और एरा पुरा ब्रीज का सिर्ट तो कि यहां डेल्वे लाइन का नज़रा रेल्वे लाइन का नहरा रेल्वे लान का नहरा पुरा यहां अ पुराब़के यहां थे टो स्टूंग अ कि यह कुछ इस परका से सिंगनी दोस्तों आप लोग को बिडिज के नीचे बहुत सारे मार्केट भी नजर आ जाएंगी या कि दूदी ना कि अचे इंगी जाएंगी मैं अखर रूह को छूदस दो उनकर डिकादर नग्यकी जाएंगी जाएंगी तूदसी जब सिंगे इच्छिश कि अदूदसी घए-च्छिश्छ फूदसी जड़ सिन कर दो कि स्मार्ट ब्लोग बंटी सोपरेंडेख सकते हैं है चलंपूर का ब्रीज और यहां पर आप लोगों को बहुत सारे दुकाने नजर आजिंगी तो चल यह दोस्तों चलते हैं स्टेशन के तरफ और मैंने आप लोग को ऑबर फीज और आई आपको रेले लाइन और यहां का आश पास का सीजिग लिखाते हैं आश देख सकते हैं दोस्तों ओय बीचों पटविंदा के दिखा सागवी पीछे हैं यहां पर देख सकते हैं दोस्तों जाने की कोशिस महीं करूंगा इंके हम लोग को जाना नहीं है कई यहीसे में करना जादा तो यहां से आप लोग देख सकते हैं कि रिल्वे जक्षन करना जादा गया कुछ कि देख सकते हैं दोस्तों कि यह आप कि दोस्तों हम आ चुके हैं इस्टेशन के काफी करी और इधर कुछ से लेवे लाइन की पटरियां और हम लोग साथ का रास्ता से आए हैं और एक पीछे ट्रेन भी आ रही है वह साय देवर्या ही जाएगी चलिए दोस्तों डेल्वे स्टेशन का नाजाल दिखाते हैं तो वीडियो को इंटक्त देखते रहेगा कि इस्टेशन रखने हैं है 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 आपक दोखें कर दिया सोटेश्य आपके तो नहीं तो यूट्यूबर नहीं आपक जैंश्यूर करेंश्यूर क्या तो यूट्यूबर क्या नहीं शुर्थ्रेंद देख चकते हैं सलमपूर्श जकस्थान कि यहां पर दोस्तों पीने के लिए पानी उपलब्ध है देख सकते हैं आप लो दोस्तों मैं आचुका हूं इस्टेशन प्लेटफार्म पर यहां पर मैं पानी चेक कर रहा हूं क्या पानी उपलब्ध है नहीं पर आप लोग को पानी पिने के लिए और यहां पर यहां पर बिरिच-इस पास उपना के लिए को चलिये और आगे दिखाते आपको तो इस दोस्तों देख सकते हैं मैं अब अंदर जहा रहा हूं और यहां से आप लोग को बिरिज शुरू होता है चड़े में के लिए अब करना ज्यादा तो दस्तों देख सकता है है यह सलेर इंपूर डेलवेज स्टेशन का नजारा यह प्लेक हर्म का सिन है वेटिंग हाल कि अब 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 आधा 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 अब आधा अब लोग को नहीं राज़का अब अब आधा अब आधा इस टेशन से बाहर और तीछे है बोट और चारी तरब का सीड आधा यह यह आपको दिखाते हैं बेक कमरे से सूप्रेंड देख सकते हैं यह रेलवेज सलेंपूर रेलवेज स्टेशन करना जारा और काफी सुन्दा रहे यह भी रेलवेज स्टेशन देख सकते हैं लुक जब अजस्त यहां पर पार्किंग की सुप्दव है और यह है मेंगेट जो अंदर जाने के लिए जो दोस्तों देख सकते हैं यह है रेलवेज स्टेशन का बाहर का सीन और यहां पर दोस्तों हम आ चुके हैं मंडी के तरह और यह रहा मंडी का रोड जो की रेलवेज स्टेशन के ठीक बगल में है कि दोस्तों दोस्तों मंडी तो बन था मैंने इसलिए मंडी का से नहीं दिखाया और आप्रों वह ब्रभीज के नीचे का भी सिन देख से लिए आप्रों कि अर्व देख से लिए अधर आ पर्सित मंदीर है कि आए दोष्तों देख सकते हैं मैं उस पास इस पर आछ उका हूं और यहाँ से भी आप लोग को सु Holm सब्सक्राइबिया तो दोस्तो मैं विडिश के उस पास इस पर आचुका हूँ और यहां से अब हम लोग जाने वाले हैं देवरिया और इस वीडियो को इन यहीं पर करते हैं दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगाओगा अच्छा लगाओगा तो इस चैनलों को जरूसा जरूसा स्क्राइब परें वीडियो में तब तक के लिए बाइबा टेका धन्नावाद